कि हलो फ्रेंट्स बहुत बहुत स्वागत है आपका आज हम UPSC 2011 के यह फोर्थ है सेक्षन यानि 75 से आगे कोश्चन हम करेंगे और इन 75 कोश्चन में यानि 78 कोश्चन सुरू कर रहे हैं 100 तक यानि 2011 का यह लास्ट पार्ट है और हम इस तरह से 2012 13 14 19 तक जाएंगे और कोशिस करेंगे जल्दी इसको करें हम हो सकता है कि कल से दो वीडियो आना सुरू हो जाएं एक 9 बजे और एक 10 बजे ठीक है ताकि जल्दी हो सके कवर पहला कोश्चन देखते हैं मिर्दा का लबड़ी भवन मिर्दा में एक कत्र संचत जल को बास्पिकत होने से पीछे छूटे नमक और खन्रिजों से उत्पन होता है सिंचत भूमी पर लबड़ी भवन का क्या प्रहा पड़ता है सीधा कुश्चन यहां पर है कि जब किसी भूमी को सीचत किया जाता है तो जो धरातल से नमक है है वो उपर आ जाता है और जो पानी है वो सूख जाता है बास्पकृत हो जाता है उसके बाद जो लबड धरातल पर रहता है सर्फेस पे वो किस तरह से सिंचित भूमी पर प्रभाव डालता है आपने देखा होगा गाउं में कोई खेत होता है जैसे माली जी यह खेत है अपने देखा हो कभी कभी कि खेत के किसी कौने पर यहां पर पानी बढ़ा रहता है फारसम वो जगह पानी डूबी रहती है किसी कौने पर और वह जो जगह डूबी रहती वहां पर फसल कम होती है यानि पूरे खेत में जो जितने साइज की क्रॉप होगी उससे कम डे यह है कि जो भूमी लवणी कंड होती है वो फसल उत्पादक्ता को कम कर देती है पहला ठीक है तो इसमें पहला अप्शन दिया हुआ है यह फसलों की उत्पादन उत्पादन में अतिधिक ब्रद्धी करती है यह तो एकदम गलत है आपने खुद देखा है अपने खेत में आस पाई निकाल दो कि उन्हें जादा देर पानी खेत में भरे रहने का मतलब यही है कि वह लबणी कर्ण हो जाएगा एक वर्ड होता है साइंस में आपने सुना होगा लीचिंग वर्ड हिंदी में सुर्ज इंगलिस में और हिंदी उसकी होती होता है क्या है निच्छालन जैस उपर पानी भरा हुआ है, तो इसके अंदर जो लवन हैं, सॉल्ट हैं, वो पानी के माध्यम से सरफेस पर आ जाते हैं, कहां पर आ जाते हैं, इस एरिया पर, इस एरिया पर लवन जम्म हो जाता है, पानी के माध्यम से मिर्दा में से लवन का धरातल पर आना यही लीचिंग या हिंदी में निच्छालन कहते हैं ठीक है ये है इससे क्या होता है कि जो मिर्दा के अंदर जो पोर है जो चिद्र है वो भर जाते हैं और इससे क्या होता है कि यो मिर्दा के अंदर जो पोशक तको हैं वो पौधे तक नहीं आपाते और वहां की फसल कमजूर हो जाती है ठीक है यह कुछ मिर्दाओं में अपारक गम में बना देता है यह बिलकुछ सही है अपारक गम में यानि वो जो छिद्र होत उनको भर देता है यह बहुम जल को उपर ले आता है ऐसा कुछ नहीं है बहुम जल को पर कैसे ले आएगा है ना नहीं ले आएगा यह मिर्दा के बायो अब कासों को जल से भर देता है नहीं ऐसा भी नहीं है ठीक है तो क्या होता है वो मिर्दा अपारक गम हो जाती है तो मिर्दा के अंदर पोशक तत्त्यों वो धरातल पर नहीं आत पाते हैं और वो लवड़ियें मिरदा हो जाती है और इसलिए वहां पर भूमी की उत्पादक्ता कम हो जाती है सबसे जदा भारत में ऐसी समस्या उत्तर पश्यिम में है और हम एक बहुत सिंपल वड़ में बोलें तो यव एरिया है आए जो इस कर दोला वाला एरिया हरित रांति वी बीजों को इस्तेमाल किया गया था जिन में सिचाहिस जादा होती थी ठीक है अब सब्रकुष्ट देखते हैं इस में कि पेरिस में है इसको देख लेना आप इंटरनेशनल यूनियन कंजर्वेशन और रिशोर्स नेचरल रिशोर्स यह बहुत इंपोर्टेंट है दो चीज़े हैं आयू सीएन एन का पार्ट है और आयू सीएन द्वाँ प्रकासित होती यह डिया डियता लीजिए, पिर हम उप्सण पे आते हैं रेट डेटा भूक जो भी IUCN या UNO के मेंबर हैं उन में कोई plant animal, rate data book सुनिये, rate data book IUCN दोरा प्रकासित की जाती है, लंदन से प्रकासित की जाती है, हर चार वर्ष में की जाती है, इसमें प्रत्वी पर समाप्त होने वाले जीव, जन्तु, प्रकासित की जाती है, हर चार वर्ष में लंदन से, इंग्लिस में, ठीक है, यह भी कभी पूछ सकता है, किस भासा में तो इंग्लिस में, और ऐसे plant, एनिमल जो खत्रे में हैं, या जो समाप्त हो चुके हैं, उनकी लिस्ट जारी करते हैं, ठीक है, यह है, अब देखते हैं क्या कहता है, भारत के प्रकर इस्थलों, यानि होट स्पोट्स में बिद्दिमान इस्थानिक प्रजाद पौधों और पसू जातीयों की सूची, मने क्या बोला, ऐसे जीव, जन्तु, पसू, पेंड पौधो की सूची जारी करता है, जो खत्रे में हैं, ठीक है, जो खत्रे में हैं, क्या यह सही हो सकता है, बताईए आपके एसाब से, बोलिए, यहां क्या लिए है, पसू जातीयों की सूची, हमने यह इसमें होट इस्पोट दिया हुआ है, लेकिन यह नहीं कहा है, ऐसे पसू कि जीव जर्मतु जो खत्रे में है तो यह तो नहीं हो सकता ना वो सभी की जारी नहीं करता उसके बाद क्या इसमें है संकट ग्रस्टपध्ध, पधूं, और पसुंची जूट्यात की सूची इसाभी नहीं है न तो कोई स्थलों की सूची जारी करता है और नहीं पस्धू Scientists की जारी करता है जो खत्रे में हैं तो जान सर प्रकष सही हो सम्षम है । थैसरा गलत है लेकिंगे तीसरा D में है तीसरा C में है तीसरा A में तो Right आंसब क्या वगया इसका B ठीक है यह यह यही चीजितों हमें समझाने है आप लोगों को कि कैसे अगर आप एक समझ लेते यानी तीसरा आप सोची यह कि तो सबसे पहले इस पर काम कीजिए है और आप यहांपे क्चीछ देख रहे हैं तीन है वह पिर गजए को अगर आपको तीन को समझ लेते तो जहां तीन नहीं उसको रटा दो जहां तीन है उसको हटा दो बहुत ज़ल्दी आपको दो कुछन पढ़ने की जरुवत ही नहीं थी ठीक है नेक्स कुछन देखते हैं कुछन नमबर एट्टी है बाणिजिक बैंकों द्वारा दिये जाने वाले लोक लुभावन रिण ऐसे लिण जो आसान सर्तों पर दिये जाते हैं उनको हम लोक लुभावन रिण कहते हैं टीजर लोन क्यों कर आर्थिक चिंता का विषय है जो टीजर लोन है ऐसे लोन जो कम सर्तों पर दिये जा रहे हैं और बेलफिर लिए जा रहे हैं आसान सर्तों पर दिये जा रहे हैं वो चिंता का विषय क्यों है पहला है इसमें लोक लुभावन रिण अधो मुख्य रिण जाते हैं तो बैंकों को यह जोकिम रहता है कि भविष में उनके रिंड चुपता ना हूं यह बात ठीक है अगर आप बहुत आप हर किसी को रिंड देना शुरू कर देंगे बैंक हर किसी को बोले आओ नाम लिखो और दो लाक रुपे ले जाओ आओ अपने नाम लिखो दो लाक रुपे ले जाओ आओ अपने अधहर कार्ट दो लाक रुपए ले जाओ क्या लगत आपको देश में लोक लवावन रिण मुक्तिया अनुववहीन उद्धुमियों को उत्पादन संबंदी तथा निर्यात इकाईया इस्थापित करने के लिए दिये जाता है। तो कभी होए नैजी सकता कि कोई भी बैंक को किसी भी को उन्वववहीन को नहीं दे सकता मतलब जांबुंझी के खत्रा वो नहीं ले सकते ao तो दूसरा गलत है यहां पर दो है यहां पर दो है अब एक केवल आंसर ए सही है जो टीजर लोन है वो इसलिए खत्रे का सौधा होते हैं कि आसान किस्तों पर आसान सर्थों पर दिये जाते हैं और आसान चीज़ जो मिल जाती है उसको दुवारा बाफस करने प्रोब्लम बहुत होती है लोगों को ठीक है रहा करत्रिम उपग्र है उपग्र है इसलिए प्रत्री पर नीचे नहीं गिरता क्योंकि प्रत्रवी का आकर्शन ठीक है यानि प्रत्रवी के चारों और जो एक सेटलाइट है वो प्रत्रवी के धरातर पर क्यों नहीं गिरता उसका रीजन है उतनी दूरी पर अस्तित्य त तोन प्रदान करना यह जो प्रत्वी का आकरशन है जो अट्रेक्षन है देखो आप यहां आटक सकते हो एक्सिलेड्रेट करना मतलब तोन प्रदान करना जो प्रत्वी का अट्रेक्षन है वो उसको तोन प्रदान कर देता है कि खिचाओ अगर बराबर से science जो लोग पढ़े होंगे वो समझते होंगे चीजों को बराबर से करेंगे तो खिचाओ यह एक accelerator बढ़ जाता है आपने बच्पर में खिलोना देखा होगा जिसको गर एक बार आप हिला देते तो घुमता रहता इस तरह से याद होगा साइद बच्पर में आप खिलोना तो वो क्या होता है कि जो उसका जो मूवमेंट है वही उसको तोण प्रदान कर रहा है उसी तरह से प्रत्वी का आकरशन भी है खेर हम कोशन देखते हैं एक टीटू एक टीटू क्या कहता है भारतिय रत्विश्टा के संद्रम में नेमली कत्नों विचार कीजिए बिगत बरसों में सकल घरेल उत्पाद की ब्रद्दी में सतत रूप से ब्रद्दी हुई है ठीक है पहली बात इन्होंने क्या बोला है ब तो है ही और भी है तो कि और और समझना बहुत मुश्किल नहीं होता है क्या आपको लगता है कि हमारे देश की अर्थविश्टा लगातार पांच सालों में ब्रद्दी करेगी कंटिनिटी में क्या फिलक्सिविल्टी नहीं आएगी बिल्कुल आएगी तो सतत रूप से तो इस तरह से हमेशा बड़ी हो इस तरह से नहीं हो सकता ऐसे ग्रोथ नहीं होती है वो ग्रोथ इस तरह से होती है इस तरह से इस तरह से ग्रोथ होती कभी कम कभी ज्यादा ठीक है तो इसका आंसर है डी यह और लग रहा है आपको नहीं होती हो भी किसी देश की एकॉनमी खास करें इंडिया जैसे देश की एकॉनमी जो है पांस साल ना तो किसी व्यक्ति के लगातार इंकम बढ़ेगी और नहीं एकॉनमी बढ़ेगी ठीक है तो दोनों उप्सिन इसमें गलत हैं भले आपने इस डेटा को पढ़ा या नहीं पढ़ा बैसी मैं डेटा बता दूं पुकाती आर्थिक समीक्षा वहां यह डेटा मिलेगा आपको फास्ट सेकंड चैप्टर मिल जाता है कि नेक्स्कूर्शन है इसमें भारत में निमिल लिख भारत में निमिल लिखित में से किस की किर्शी तथा शैबद गत्विदियों में रिण के बित्रण में सबसे अधि सबसे बित्र गत्विदियोंbolagan के लिए परद गत्विदियों कें terrorists के लिए सबसे जादा जो रिणा करते हैं वो बैंक आपको लगता ज्यादा तर वो commercial bank से रिंड लेते हैं सबसे ज़्यादा प्रदान करने वाले संस्ता है वह बादिजिक बैंक किरसी को सबसे ज़्यादा यह बहुत अच्छा कोशन है कि मुझे लोग सोचेंग छेतिक रामीड बैंक है ना लोग करकार के समावेष्द ब्रद्धी लक्ष को ले जाने में निम्स लेकित में से कौन सा का रिय शायक्षद हो सकता है समय वेशित ब्रद्धी का मतलब होता है ऐसी ब्रद्धी जो सतत हो और जिसमें परियावन को कोई आनी ना हूँ मतलब वो समावेशित ब्रद्धी यानि वो ऐसी ब्रद्धी जो हमेशा जो अपने पैडाम पीछे सकरात्मक छोड़के जाए नकि नकरात्मक उसको बहुते हैं समावेशित ब्रद्धी ठीक है यानि श्रीफ उसका पक्ष सकरात्मक निगेट बिल्कुस सही बात है अगर आप फ में प्रोसान देंगे तो होगा सुक्ष लग्मध्य उद्यों को प्रोसान देंगे तो उसमें समावेशित होगा इसिक्षा का अधिकार अधिनियां लागु करना ये भी सही है शमावेशित ब्रद्धी बहुत बडा डर्म है करेंगे चोटे उद्योगों को need support करेंगे जब शीक्षा कमी बढ़ेंगे इस सारी चीजें करेंगे तभी सभी का विकास होगा नहीं सबका का साथ सबका का विकास तो यह करना सब का विकास है समावेशित ब्रद्धी यानि हम हम भी हम भी सम्रद्ध हो हमारा प्रोसी सम्रद्ध हो हमारा साथी भी सम्रद्ध हो सभी लोग संपनिता के और जाएं इसको बोलते हैं समावेशित ब्रद्धी क्वेश्चन नंबर 85 85 क्या कहता है भारत स सरकार केंद्रिय सर्वजिनी छेत्रों छेत्र उद्धमों में लगी एक्योटी को निवेश को बिनिवेश क्यों कर रही है बिनिवेश का मतलब होता है कि किसी भी संस्था में सरकार अपनी हिसेदारी कम कर रही है सरकार सार्ब्द abrazin समस्ताय ह्यां उसमें सरकार अपने हिसेदारी कम रहीया यह दिता है रही है और इसको क्यों कर को लॉटाने में करना चाहती है ऐसा नहीं है कि इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है कि हम निजी जो संस्ताइं हैं, जो निजी लोग हैं, जो प्राइबिट लोग हैं, जो हमारे देश से इंकम कर रहे हैं, हम अपने विकास में उनको भी भागिदारी बनाएं, इसलिए सरकार संस्ताओं में बिन्निवेस कर रही है स्रकार की प्राइबर यह कहती है येए एक काम करोmn 50 रुपए लग schools सरकार का मेन्म उद्धेस ये है उसको भारत के बिकास में कैसेक भागिधर बनाया जाए यह सरकार का ठीक है बाकिस्त का ब्रोध बहुत होता है निजी कान का ये तो बात सब जानते ही हैं लोग कह रहे हैं कि सरकार जो आर्थी जगह थे उसके हाथों बिक चुकी है वो सारी चीजें हैं बड़ सरकार का अपना एक उद्देश होता है और ये कहीं हद तक सही भी अगर निस्पक् ये रहाओं तraktion के बीच अंत्रक्या चुद्ध ग्रें झग को जो वहमम आगए और अपने जबकी धूक थे ऑरिया मइंगल के चुद्ध बुद्ध के आशपास होता तो देखतें लभू चट्टान ओ प्लेनाइट जबकी धूक के उल्ट ही और ख करते तो पदार्थ आपस में बांद्य रखते एक बात ही बहुत ही बोले हिम सीतित गैस है हैं सीति अगर गैस से बने हुए है है तो सब कठोर चट्टाने कैसे आप बांद सकती है यह कोई लग रहा है आपको तो यह ऑप्शन गलत अगर एक गलत है तो एक बस हो गया काम मिल गया आपको आंसर ठीक है एक अगर गलत है तो आपको इजी आंसर मिल गया ठीक है कौन से आंसर इसका सी दूंके तू गोचर दीतना पुच्ची होते जबकि छुद गिरह यह नहीं दर साथ है बिल्कुट सही बात है जुद गर अदिकान के ब्रस्पती मंगल के बीच होते है प्रकरमा इसकी हुद के दूंके कास्यार है वह पूंच में बदल जाएगी तो यह चीज़ है केवल इसका सी आंसर है क्वेश्चन नंबर है एक कौन सब्सक्राइट एटी सिक्स और एटी सेविन इस आर्थिक विकास सामनेत्या युगमित होता है आर्थिक विकास आर्थिक विकास का मतलब होता है इस पीटी के साथ इस पीटी का मतलब होता है मार्केट में पैसे का ज्यादा आ जाना यह कुश्चन थोड़ा सा वैसा था मैं इसको बात की डिसक्स करूंगा कभी कुश्चन है जो मुझे मुझे खुड डाउट है पीएसजी में ऐसा आंसर क जो लान दे रही है वो सात रुपए के दर से दे रही है कल को वही लौन सात रुपए की जगह पर पांच रुपह हो जाए तो क्या होगा कि जहादे से ज़ sedan यहिए अर्दि जादा बैंक लोन लेंगी आरपियाइसे और जब उन्हें से से रेंट पर लोन मिलेगा तो लोग बैंकों ने जब्र लॉन लिया तो बैंकों लोगों को आसान सवतों पर लोन देने शुरुकिया कमदर पर लोन देना शुरूरू करें कि इसका मतलब किया हुआ कि मार्केट में जो मनी है पैसा उसका फिलो गया अब देखते हैं क्या है कि बाजार में तरलता ब्रद्धी एकदम सही है बाजार में तरलता घटे कैसे घटेगी भाई पैसा लोगे पास आ गया ना बाजार की तरलता पर कोई प्रफोर नहीं बिल्कुर पड़ेगा भाई बाड़ेजिक बैंक अधिक पूंजी जमा पूंजी संग्रहित कर लेते हैं ऐसा नहीं है जब उन्हें पैसा मिलेगा तो पैसा देंगे भी लोगों को ठीक है कि कुश्चन नंबर है एटी नाइन उत्त जी गुलार्द की तूलना में जैसे मालगी प्रित्वी की दो गुलारदे हैं जीरो से यह नॉर्थ है और सब्सक्राइबति Year चुण जे शिमालाजी नौर्थ में इस तरह इसे पबनेकर फ्लाक्ष टो है इस तरह हैं सब्सक्राइसे जब भूखन्ट कम होंगे तो कम होगा तो 금 होगा तो विंड का जो अपने हैं अपने आप कम ही बात यह और तेंप बार बार चेंज होता है तो प्रेशर चेंज होता है और आपको पता है मुँंड मुमन्मेंट भी बाईस दस हो जाएगा तो क्या होगा विंड का मुवमेंट भी चेंज़ुगा अगर टेंपरेचर के एक जैसा रहेगा यहाइड अच्छिशाने चेंज नहीं हो रहा है तो यह चीज है यह question सही जिसी is, उत्री गुलार्द की तुल्ना में दच्छी गुलार्द में और कोरियोलिस बल आधिक होता है ऐसा कुछ नहीं है यह गलत है 81 का answer है, इसमें Cable A A answer है, अब इसमें समझ लिए कब़र क्या है क्ोरियोलिस बाइते, क्ोरियोलिस मतलब होता है कि जब जैसे यह प्रत्वी है यह प्रत्वी है तो कोरियूलिस बल की बज़े से नौर्थ मिस्पर में विंड इस तरह से मूव कर जाती है और इसके कोरियूलिस बल के कार्ण ही होता है और यह इस तरह से मूव कर जाती है इस तरह से यह विंड का जो है वो यह होता क्या है कि यहां से चलना शुरू होती है तो प्रत्वी का रोटेशन है वह क्या है वह से विस्ट आने चाहिए तो इधर गूम रही है तो इधर मुड़ जाती है वही चीज से मिया है जो इधर जाना चाहिए था घूमने की बज़ए से इधर मुड़ जाती है इसी कहते है कोरियोलिस बल कभी इसको जोगर्फी बहुत अच्छे समझाएंगे और हमने आफ्लाइन क्लास में वैसे कई वास समझाया भी है ठीक है तो कोरियोस बिल कम और ज्या आपको कौन धर्द करता है उसमें एक तो अप्शन हो सकता है कोरियोलिस बल और दूसरा हो सकता है प्रत्वी घूणन सेम चीज है जब भी होगा एक ही अप्शन होगा प्रत्वी का घूणन होगा या कोरियोलिस बल होगा दोनों एक साथ नहीं होंगे और बता दूं कि जो क पास में चक्रवात कम बनते हैं की कि काम बनते हैं क्योंकि वहां पर uh Tim zero होता है यानि वहां पर जो लीन है वह मुम्हींत नहीं कर पाती है पोब लीन कर पाएगे सेकलो नहीं भूमद रेकंडरी उन पर है इसलिए वहाँ पर चक्रवात नहीं आते हैं जीरों से पांच या दस दिक्री तक आप इसको देखना गौर से है तो इसका अंसर क्या होगा इसका अंसर क्यावाल होगा एक क्वेश्चन नंबर कि 90 है निमलेकित मैंसे किसके द्वारा भारत और पूर्वी एशिया के मद्दिनों से इंचानल नहीं तो बहुत प्रेक्शन है मैं इसका आंसर बता दे रहा हूं सीधे सीधे इसका आंसर है 90 का भी ठीक है भी है यह वार मैप में आप देख लेना यह करेंट का कोश्चन है उस भी करने इसकोशन ऐसे मिलेंगे वह आपको बास्ता में टप्र नहीं करना है आपको कितने कुस्चन करने कीजिए को संक दिक्कत नहीं को दिक्कत नहीं है विस तीस कोशन शोड़ने आपको ऐसा इसना नहीं हो सकता बिल्गुल हो वाले करेंगे हम वी कर सकते हैं कोई प्रराप्लम नहीं है अगर आपको लगे बहुत जयादा हो रहा है तो इसको चोड़ भी सकते हो है Ontario कि इसका और बता दे रहों आपको क्या है इसका जो she क्या है वो है सी ठीक है वह कुछन अब देख लेना यह क्या है कि टाइम ज्यादा टाइम कम रह गया है कि आधे घंटे मुझे वीडियो बनानी थी सिंद्गाटी सब्वेता के संदर में नियुक्त पर बिचार की यह प्रमुक्ता लॉकिक सब्वेता थी इसमें धार्मिक तर् कोनों सही है सिंद्गाटी सब्वेता में कपास के बस्तर बनाये जाते थी यह बात एकदम सही है और नेक्स कुश्चन दिखते हैं गंगा के निचले मैदानों में विसेश्ता यह कि यहां बर्स भर जलवाय उच्छ तापमान के साथ आद्र बनी रहती है गंगा के निचले मैदान की बात हो रहा है ठीक है कि यहां पर काली मिट्टी नहीं है जो कपास होगा ठीक है कि यहां कैंद दी नमबर है 94 अफ्रीकीं और यह उपोस्त उच्वाइव कोशिकाओं से अवसित होते हैं बिल्कुत सभी है उच्वाइव दाव है वहां पर यह उस्वाहसागत धाराओं के प्रभाव चेत्र में ऐसा नहीं है उस्वाहसागत धाराय कैसे हो सकती है यूरेशिया में अफ्रीका माने सकते हैं यूरेशिया का मतलब है वह भाग जो इसे गोवी डेजर्ट है वहां पर हर जगह नहीं है हर जगह नहीं है तो यह आंसर इसका है क्वेशन नमबर 94 देखिए 96 निमलित करतों विचार कीजिए उच्चतर च्छांसों की तुलना में निमत्र च्छांसों में जय विविता सामन्त्या अधिक होती है से उच्चतर च्छांस का मतलव होता है 90 डिग्री यह से प्रत्वी है यह प्रत्वी है तो इसके ये तो है हाई लैटिटीटूट और ये है लोग ठीक है उच्छतर च्छांसों में निमत्र चांस जायसी बात है धुर्वों को जयविता ज्यादा मिलती भुमद्रेका मिलती है परवतिये परवनताओं में उचतर उतांतों की तुल्णा में निम्तर उतांतों में जयविता अधिक होती है जो उचाई पर पहाड़ होते हैं उनकी तुल्णा में जो नीचे पहाड़ होते हैं बहाँ पर उतांत का मलत होता है उचाई बहाँ पर जयविता अधिक होती तो यह यह भी सही है तो इसका आंशर है C шemal 96 का से ज्दोनें सही है तिब्बत में उत्पत्ति पाने वाली ब्रहंपुत्र रावदी में कांग नदियां अपने उपरी पाटों में संकीन समानांतर परोशने से होकर प्रभायत होती हैं इन नदियों में ब्रहंपुत्र भारत में प्रविष्ट होने से ठीक पहले अपने प्रभाव में यूटर्न लेती यानि इस तरह से मुड़ जाती है यह यूटर्न क्यों बनाती है बलित हिमाले कि यह तरुण हिमाले के अच्छांसंग यह नमन की कारण यानि जो अच्छांसंग यह जुगने कारण यह बात एकदम सही है तिरतिये कलब सेड़ी बलित परवातों आईसा कुछ नहीं है यह भी नहीं तो आंसर क्या इसमें है बी नेक्स कुर्शन देखते हैं नाइन टी एट का निमी लिखित विशेष्टाओं पर भारत एक राज की विशेष्टा है इसका उत्तरी भाग सुस्क और अर्द सुस्क है इसके मद्ध भाग में कपास को उत्पादन होता है यह राज में खाथ फसलों की तुलना में बार्ज नगती पहसलें अधिक होती है तो आम्द्ध परदेश में क्या आना सुस्क प्रदेश नहीं यह नहीं हो सकता करनाटक में सुस्क नहीं है तमिन्नाडू में बानेजी क्रॉप नहीं है तो गुजरात में सबसे ज्यादा कपास होता है तो गुजराती राइट आंसर है ठीक है अब नेक्स कुछन है हंडेट कुछन है धरम तथा रित की प्राजचीन बैदिक शर्विताओं के केंद्री विचार को चित्रत करत को अच्धरा पहला कहता है कि धरन व्यक्ति के दायतों ऑन समूतता दूसरों के परतीं ब्यक्तिगण ''कम् की......'' करतकिकिं के शंकलपना करता यह नई है रित्ट कि बिधान निये भी नहीं यह इसका ड आंसर इसको जो है वो प्राजीन बैदिक सभाताओं में कुछ और ही है ठीक है तो यह नहीं आई प्राचिन बैदी साथ में जो आज का धर्म है इसकी बात नहीं की गई है तो यह तो थे आज के अब हंडेड कुशन है यानि 25 कुशन आज के थे नेक्स्ट वीडियो में कल से हम 2012 के क्वेशनल लेकर आएंगे यह मेरी आप बात मानिए इनको बहुत अच्छे से आप सॉल्व किजिए यह सॉल्व करोगे तो आपको बहुत आसानी होगी और नेक्स्ट यर के यह आने वाल एक्जाम को पेपर को सॉल्व करने में कम से कम जो हम इलीमिनेशन प्रोसेस बताते हैं वह उस पर बहुत ज़्यान देना है और यूपी कोई भी स्टेट है उसके पास अपने कुछन नहीं है तो वह क्या करते हैं यूपी असी कोई लाइन उठा लेते हैं और यूपी असी वाले भी क्या करते हैं जो कभी उन्होंने पुरानी कोई सेंटेश दिया उसको उठा लेते हैं तो बहुत ज़्यादा चांस रह सब्सक्राइब तो उसको वहां से उठाने में कोई प्रॉबलम नहीं है उसी वहां से उठा के दे सकते हैं तो मेरा में तो कहने की है कि आप प्रीविएस येर क्वेश्चन पर भी फोकस बनाए रखिए थेंक यू